अलो फ्रेंट्स मादो केश्रो चेनल में आपका स्वागत है आज हम लड़ू उपाल के लिए यह चोली बनाएंगे ओसाक वाले तो में यह चोली स्थी पठी से मैंने चोली बनाई है तो यहां से देखें मैंने स्थी पठी से चोली बनाकर पूरी तयार कर दिये है help लगा कि यहां से मैं दो इंची आदा इंची छोड़ की और फिर देड़ इंची पर मैं ये पूरा निसा लगाऊंगी और निसा लगाके यहां से शिलाई लगाऊंगी यह देखिए इस तरह से मैं उपर रखेंगी और रखेंगे शिलाई लगाऊंगी डबल तेरा लगाएंगे इसकी फ्रेंट्स इतने दिन तक वीडियो नहीं आया तो मैं साधी में गई हुई थी इसलिए मैं वीडियो नहीं डाल पाई सिस्टर की साधी थी तो मैं वहाँ पे गई हुई थी अब मैं आई हूँ अब कंट्रूर आपको वीडियो मिलेगा ये देखे इस तरह से मैंने इसकी सिलाई लगा दी है और ये लिडिगो पाल के लिए चूली बनके तियार हो गई है पोसाग की तो ये मैंने पोसाग लिए है और पोसाग को यहाँ नीचे सिलाई लगा देंगे इस तरह की पोसाग आपको जल्द ही वीडियो मिलेगा मैंने ये पोसाग बनाई है तो यहाँ पर दो सिलाई लगा देते हैं तो ये चोली अटेच हो जाएगी याँपर इस पोसाग के ही तो अलग अलग नहीं रहेगी ये चोली भी और पोसाग के साथ ही चोली बन जाएगी तो फ्रेंट्स ये पोसाग बनाना आपको कैसी लगी चोली बनाना तो मुझे कमेंट में बताइए और इस पोसाग का वीडियो आपको जल्द ही मिलेगा ये देखी इस तरह से मैंने ये सिम्पल पुसाख बना के तयार की है इस तरह से ये पूरी पुसाख बन के तयार हो गई है